Chanakya IAS academy के current affairs में आपका स्वागत है। आज का टॉपिक है संसद का विशेष सत्र और संगोल। नए संसद भवन में विशेष सत्र को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र modi ने कहा कि संगोल स्वतंत्र युग के नए युग का गवाह है, भारत के गौरवशाली अतीत का भी साक्षी रहा है और भारत के जीवंत भविष्य का भी साक्षी रहेगा। यह पवित्र संगोल है जिसे सबसे पहले देश के पहले प्रधानमंत्री पंडित नेहरू ने प्राप्त किया था। इसी संगोल से पंडित नेहरू ने अनुष्ठान किया और आज़ादी के जश्न की शुरुआत की। अतः इस संगोल के साथ यह अत्यंत महत्वपूर्ण अतीत जुड़ा हुआ है। यह तमिलनाडु की महान परंपरा का प्रतीक होने के साथ साथ राष्ट्र की एकता का भी प्रतीक है और आज पंडित नेहरू के हाथों की शोभा बढ़ाने वाला संगोल हम सभी माननीय संसद सदस्यों के लिए प्रेरणा का स्रोत बन गया है। इससे बड़ा गौरव क्या हो सकता है। नेहरू को संगोल दिए जाने का किस्सा। ऐतिहासिक दस्तावेजों के अनुसार भारत के अंतिम वायसराय लॉर्ड माउंटबेटन ने नेहरू को पीएम बनने से कुछ ही दिनों पहले पूछा कि आप देश की आज़ादी को किसी खास तरह के प्रतीक के जरिए सेलिब्रेट करना चाहते हैं तो बताएं। नेहरू भारत के जाने माने स्वतंत्रता सेनानी सी राजगोपालाचारी के पास गए। राजगोपालाचारी मद्रास के सीएम रह चुके थे। उन्हें परंपराओं की पहचान थी। उन्होंने नेहरू को राजदंड भेंट करने वाली तमिल परंपरा के बारे में बताया। इसमें राज्य का महायाजक यानी राजगुरु नए राजा को सत्ता ग्रहण करने पर एक राजदंड भेंट करता है। परंपरा के अनुसार यह राजगुरु थिरुवदुथुरई अधीनम मठ का होता है। राजगोपालाचारी ने सुझाव दिया कि आपके पीएम बनने के बाद माउंटबेटन आपको यह राजदंड स्वतंत्रता और सत्ता हस्तांतरण के प्रतीक के रूप में दे सकते हैं। नेहरू राजी हो गए और लगे हाथ राजगोपालाचारी को इसकी व्यवस्था करने की जिम्मेदारी भी दे दी। राजगोपालाचारी ने थिरुवदुथुरई अधीनम मठ से संपर्क किया। वहां मालूम हुआ कि उनके बीसवें राजगुरु श्री ला श्री अंबालावन देसिका स्वामीगल बीमार हैं। दिल्ली से सुदूर उन्हें जब यह पता चला तो उन्होंने जिम्मेदारी स्वीकार की और उस वक्त मद्रास क्षेत्र के एक जौहरी को सोने का राजदंड बनाने को कहा। साथ ही यह भी कहा गया कि इस बार राजदंड के ऊपर नंदी की आकृति भी उभारी जाएगी। तबीयत खराब होने के बावजूद सारी व्यवस्था कराने के बाद राजगुरु ने अपने प्रतिनिधि श्री ला श्री कुमार स्वामी थम्बिरन को दिल्ली भेजने के लिए तैयार किया। वो उस वक्त मठ में मणिकम ओदुवार यानी मठ के पुजारी के पद पर थे। दो अन्य प्रतिनिधियों के साथ राजदंड को दिल्ली लाने के लिए जवाहरलाल नेहरू ने एक विशेष विमान की व्यवस्था की थी। 14 अगस्त उन्नीस को रात के ग्यारह बज के पैंतालीस मिनट यानी आज़ादी मिलने से 15 मिनट पहले मठ के पुजारी ने राजदंड माउंटबेटन को दिया। उसके बाद उस पर पवित्र जल छिड़का गया। पुजारी ने वहां शैव समाज के संत थिरुकनाना सामंथर द्वारा लिखे गए भजन गाए और फिर उसे नेहरू को भेंट किया गया। इसके बाद नेहरू के माथे पर राख लगाकर माला पहनाई गई और पुजारी ने भजन का आखिरी छंद गाकर पूरा किया। आखिरी पंक्तियां थी, अदियारगल वैनिल अरसलवार अनाई नमथे, यानी हम आज्ञा देते हैं कि उनकी विनम्रता स्वर्ग पर शासन करेगी। पीएम modi को सेंगोल देने की बात कहाँ से आई थी? इस सेरेमनी के बाद ये राजदंड इलाहाबाद संग्रहालय में रख दिया गया। 1978 में कांची मठ के महापेरियवा वरिष्ठ ज्ञाता ने इस घटना को एक शिष्य को बताया, जिसने बाद में इसे प्रकाशित किया था। कहानी को तमिल मीडिया ने वरीयता दी और जीवित रखा। यह पिछले साल तमिलनाडु में आज़ादी के अमृत महोत्सव के अवसर पर एक बार फिर सामने आई। पीएम modi भी इससे प्रभावित हुए। उन्होंने इसकी गहन जांच के आदेश दिए। इसके बाद तय किया गया कि इसे नई संसद में स्पीकर की कुर्सी के पास रखा जाएगा। नई संसद के उद्घाटन के मौके पर इसे पूरे विधि विधान से पीएम modi को सौंपा गया था। 15 अगस्त उन्नीस की भावना को दोहराते हुए वही समारोह 28 मई 2023 को नई दिल्ली में संसद परिसर में दोहराया गया। दिल्ली में इस अवसर पर तमिलनाडु के कई आधीनमों के प्रणेता उपस्थित रहे। सेंगोल को गंगा जल से शुद्ध किया गया, जैसा कि पहले किया गया था। इसे एक पवित्र प्रतीक के रूप में प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र modi को सौंपा गया। किसने बनाया सेंगोल? चेन्नई में एक ब्रांड है वुम्मिदी बंगारू ज्वेलर्स। यह ब्रांड वुम्मिदी परिवार का है, जिसकी पांचवी पीढ़ी आज इस बिजनेस में है। परिवार करीब 120 साल से चेन्नई में इस व्यवसाय में है। उसके पहले भी इनके पुरखे वेल्लोर के गांव में आभूषण बनाने का छोटा कारोबार करते थे। कंपनी की वेबसाइट पर दावा किया गया है कि माउंटबेटन ने जो सेंगोल नेहरू को सौंपा था, उसे इनके पुरखों ने बनाया था। भारत में सेंगोल यानी राजदंड के इस्तेमाल के शुरुआती सबूत। सेंगोल यानी समृद्धि का प्रतीक राजदंड, ये जिसे मिलता है उसे निष्पक्ष और न्यायपूर्ण शासन की उम्मीद की जाती है। सेंगोल का पहला इस्तेमाल मौर्य साम्राज्य 322 से 185 ईसा पूर्व में मिलता है।
इसके बाद गुप्त साम्राज्य 320 से 550 ईस्वी, चोल साम्राज्य 907 से 1310 ईस्वी और विजयनगर साम्राज्य 1336 से 1646 ईस्वी में भी संगोल का इस्तेमाल किया गया था। माना जाता है कि मुगलों और अंग्रेजों ने भी संगोल का इस्तेमाल अपने अधिकार के प्रतीक के रूप में किया। दुनिया की अन्य सभ्यताओं में राजदंड का इतिहास। 1661 में चार्ल्स द्वितीय के राज्याभिषेक के लिए इंग्लैंड की रानी का सॉवरेन्स ऑर्ब बनाया गया था। यह तीन सौ बासठ साल बाद आज भी राज्याभिषेक के समय नए राजा या रानी को दिया जाता है। यह एक सोने से बना वृत्त है जिस पर एक क्रॉस चढ़ा हुआ है और जो सम्राट को यह याद दिलाता है कि उनकी शक्ति भगवान से ली गई है। दुनिया में शक्तिशाली प्रतीकों के कई उदाहरण हैं। मेसोपोटामिया। मेसोपोटामिया सभ्यता में राजदंड को गिदरू कहा गया है। इस सभ्यता में इसे देवताओं की सत्ता और उनकी शक्तियों के प्रतीक के रूप में देखा जाता था। मेसोपोटामिया की प्राचीन मूर्तियों और वहां के अभिलेखों में इसका जिक्र मिलता है। ग्रीक रोमन। ग्रीक रोमन परंपरा में जेउस और ओलंपस जैसे देवताओं की शक्ति की निशानी के रूप में उनके साथ एक लंबा राजदंड होता था। जज, मिलिट्री लीडर्स, पुरोहित और राज्य के शक्तिशाली लोग राजदंड का इस्तेमाल करते थे। यह उनकी शक्ति का प्रतीक होता था। रोमन साम्राज्य के राजा हाथी दांत से बने सेप्ट्रम अगस्ती नाम के राजदंड का इस्तेमाल करते थे। इजिप्ट। प्राचीन इजिप्ट यानी मिस्र में भी राजदंड शक्ति और सत्ता का प्रतीक था। वाज नाम के राजदंड का जिक्र वहां के अभिलेखों में मिलता है। इसी के साथ ही आज के current affairs का टॉपिक यहीं समाप्त होता है। कल मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद। तब तक आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.